दूसरे का WhatsApp profile photo gallery में सेव कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दूसरे के व्हाट्सएप प्रोफाइल फ़ोटो को गैलरी में सेव कैसे करते हैं, वो भी बिना किसी ऐप्स के। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि दूसरे का व्हाट्सएप प्रोफाइल फ़ोटो गैलरी में सेव कैसे करते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं Sampurn tech. तो दोस्तों, दूसरे का व्हाट्सएप प्रोफाइल फ़ोटो को गैलरी में सेव करने के लिए आपको सबसे पहले अपना व्हाट्सएप ओपन करना होगा। तो चलिए व्हाट्सएप को ओपन कर लेते हैं। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। अब आप जिसका भी व्हाट्सएप के प्रोफाइल फ़ोटो को गैलरी में सेव करना चाहते हैं उसके प्रोफाइल फ़ोटो पर आपको क्लिक करना होगा। सपोज हमको इसके प्रोफाइल फ़ोटो को गैलरी में सेव करना है तो इसके प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करेंगे। प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। अब आपको फिर से इस प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करना होगा। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद प्रोफाइल फ़ोटो इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब आपको अपने मोबाइल से इस प्रोफाइल फ़ोटो का स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो चलिए मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अपने गैलरी को ओपन करना है। तो चलिए गैलरी को ओपन कर लेते हैं। गैलरी को ओपन करने के बाद अब आपको उस फोटो को ओपन करना है जिसका स्क्रीनशॉट लिया था। तो चलिए फोटो को ओपन कर लेते हैं। फोटो को ओपन करने के बाद यहाँ देखिए नीचे आपको क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यह ऑप्शन आपको सभी स्मार्टफोन में मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको फोटो को क्रॉप कर लेना है। तो चलिए फोटो को क्रॉप कर लेते हैं। फोटो को आपको अच्छी तरह से क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद यहाँ देखिए आपको सेव का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद फोटो गैलरी में सेव हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि फोटो गैलरी में सेव हुआ कि नहीं। आप यहाँ देख सकते हैं कि फोटो गैलरी में सेव हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आगे भी इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो आपको देखने को मिलते रहे। Thank you.